दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आप सभी का 31 मार्च 2024 के डेट में आपका रिजल्ट प्रकाशित किया गया है। रिजल्ट आने के बाद काफ़ी सारे कैंडिडेट का यहाँ पर लगातार कमेंट आ रहा है कि सर जितना नंबर हमने सोचा था उतना नंबर हमें नहीं मिला है, तो हम क्या करें। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका ये कॉमेंट आ रहा था कि सर हम एक सब्जेक्ट में फेल है तो हमको क्या करना है। बहुत सारे बच्चे दो सब्जेक्ट में फेल है उनको क्या करना है। बहुत सारे ऐसे बच्चे जो तीन सब्जेक्ट में फेल है उनको क्या करना है। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिनका ये कहना था कि सर हमने फॉर्म ही नहीं भर पाया था, लेकिन हम चाहते इस वर्ष ही पास करें मैट्रिक, तो कैसे हम कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने परीक्षा देने जब गए थे, आप जानते होंगे इस बार अगर दो मिनट भी अगर आपने लेट किया होगा तो आपको एंट्री नहीं मिली होगी, तो वैसे बच्चे क्या कर सकते हैं। तो सभी के लिए मैं तीन अपडेट आपको देने जा रहा हूं, आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी होगा। आपके पास भी इस प्रकार की समस्या है या कोई आपके घर में या आपके अगल बगल में ऐसे कोई बच्चे हैं जो मैट्रिक पास किया है लेकिन उनके पास भी ये समस्या है, तो वीडियो को आप एक बार उन्हें शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो ये पूरी जानकारी समझ में पाए। सबसे पहला आपको मैं बता दूं, ये ऑप्शन है कि जिन बच्चों का अगर मान लीजिए नंबर जितना मिला है उससे वो असंतुष्ट है। जैसे मान लीजिए बहुत सारे बच्चों को दो सौ पंचानवे नंबर मिला है, उससे वो असंतुष्ट है, उनका पाँच नंबर अगर बढ़ जाता तो वो फर्स्ट डिवीजन हो जाते। या बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो क्या है कि फेल कर गए, एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट में एक नंबर दो नंबर चार नंबर से वो फेल किए हैं, वो बच्चे चाहते हैं तो उनको क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे अच्छा ये है कि जो बच्चा एक नंबर दो नंबर चार नंबर पाँच नंबर से अगर एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट में अगर आप फेल कर गए हैं या जिनका नंबर कम है, तो आप सबसे पहला काम करिएगा scrutiny के लिए ऑनलाइन अप्लाई करिएगा। अब scrutiny के लिए ऑनलाइन अप्लाई करने का जो डेट है वो ऑलरेडी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जारी कर दिया है। अब मैं पहले आपको बता देता हूँ कि ये डेट कब से कब तक है वो पहले समझ लीजिए। आप सभी का scrutiny के लिए जो ऑनलाइन अप्लाई की प्रक्रिया है तीन अप्रैल 2024 से ही स्टार्ट हो रहे हैं। तो आप scrutiny करिएगा तो एक सब्जेक्ट में आपको एक सौ बीस रुपये देने होंगे। अगर आप चाहे तो पांचों सब्जेक्ट में scrutiny कर सकते हैं, हो सकता है किसी में एक एक नंबर भी बढ़े तो आपको यहाँ पर पाँच नंबर बढ़ सकता है। तो आप scrutiny करेंगे तो 120 लगेगा, पांचों सब्जेक्ट में करेंगे तो 120 में पाँच से आप गुना कर लीजिएगा, छः सौ रुपये आपको लगेगा। अगर आप दो सब्जेक्ट में करना चाहते हैं तो दो सौ चालीस रुपया लगेगा। तो सब्जेक्ट के ऊपर है, जिन जिन सब्जेक्ट में करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, इससे आपकी नंबर बढ़ सकती है, ये ध्यान रखिएगा। अब दूसरा ये है कि जो बच्चा मान लीजिए एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में वो फेल है या तीन सब्जेक्ट में फेल है, तो क्या वो compartment का फॉर्म भर सकता है? देखिए compartment का फॉर्म भरने के लिए गाइडलाइन ये होता है कि अगर आप जो मेन सब्जेक्ट है उसमें अगर आप दो सब्जेक्ट में फेल है तभी आप compartment का फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपका जो मेन सब्जेक्ट है वो दो है, एक इच्छुक जो सब्जेक्ट आपने लिया था एक्स्ट्रा में उसमें भी फेल है, तीन में है तो भी आप भर सकते हैं, लेकिन जो तीनों सब्जेक्ट है आपका मेन नहीं होना चाहिए, एक सब्जेक्ट आपका एक्स्ट्रा होना चाहिए। जो बच्चा अगर तीनों मेन में फेल है तो उनको ये फॉर्म नहीं भरना होगा, उनको अगले साल जो बच्चा 25 में एग्जाम देगा उनके साथ आपको फॉर्म भरकर इस परीक्षा को आप पास कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चा दो सब्जेक्ट में फेल है या एक सब्जेक्ट में फेल है तो आप compartment का फॉर्म भर सकते हैं। Compartment में होता यह है कि जिस सब्जेक्ट में आप फेल है उस सब्जेक्ट का आप एग्जाम दे सकते हैं। इसका फॉर्म भरने की भी तिथि आ चुकी है जो कि 3 अप्रैल 2024 से लेकर 9 अप्रैल 2024 तक आपके ये compartment का भी फॉर्म भरा जाएगा। अब compartment का फॉर्म आपके स्कूल कॉलेज स्तर से ही भरे जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आप ऑनलाइन नहीं भर सकते, लेकिन scrutiny आप खुद से ऑनलाइन कर सकते हैं। अब काफ़ी सारे बच्चे ये कहेंगे कि सर हम अगर scrutiny भी कर देते हैं, compartment का भी फॉर्म भरते हैं, तो मान लीजिए scrutiny में मेरा रिजल्ट आ गया तो compartment का क्या होगा? तो देखिए, अगर scrutiny में अगर आपका रिजल्ट बढ़ जाता है तो फिर compartment का कोई वैल्यू नहीं रहेगा। मान लीजिए आप, आप पास कर जाते हैं, फेल है, पास हो गए, तो compartment भी देंगे तो इसका कोई वैल्यू नहीं रहेगा। आपका जो scrutiny में नंबर भरा है वही मार्कशीट आपका मान्य होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो ये होता है। अब काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जो हमने बताया कि जो आ, किसी कारण से फॉर्म नहीं भर पाए थे या काफ़ी सारे बच्चे परीक्षा में उपस्थित नहीं हो पाए थे टाइम मैनेजमेंट के कारण या समय पर नहीं पहुंचने के कारण, तो उनको क्या करना है? तो इसके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति क्या कर रही है कि इस वर्ष से मैट्रिक विशेष परीक्षा का आयोजन कर रही है। इस परीक्षा में आप उपस्थित हो सकते हैं। जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा था आप परीक्षा फॉर्म को भरकर इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या जो बच्चे अगर आप यहाँ पर अनुपस्थित हो पाए थे लेट के कारण तो वो बच्चे भी विशेष परीक्षा में बैठ सकते हैं। इसके लिए भी अप्लाई की प्रक्रिया जो है आपके 3 तारीख से ये स्टार्ट हो रहा है और अंतिम तिथि 9 अप्रैल रखे गए हैं। इन तमाम डिटेल के ऊपर मैं आपको डिटेल वीडियो लाऊंगा, जैसे compartment का फॉर्म कैसे भरना है, ये विशेष परीक्षा का फॉर्म कैसे भरना है, scrutiny का फॉर्म कैसे भरना है। तो ये सभी वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर ले ताकि सारी अपडेट आपको मिल पाएगी। आप सभी के लिए हमने Whatsapp Channel, टेलीग्राम बनाया है, जहां जरूर जुड़िए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अपडेट होते हैं जिस पर मैं वीडियो नहीं ला पाता हूं, उसका अपडेट वहां मिलेगा। अगर आप इंस्टाग्राम चलाते हैं तो इंस्टाग्राम पर Online update STM से I D मिलेगा, इससे फॉलो जरूर कीजिए, जहां पर आपको रील्स के माध्यम से भी आपको सभी अपडेट वहां पर शेयर किया जाता है। उम्मीद करता हूं जानकारी आपने समझा होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर मैट्रिक पास किए हैं तो आप जानना चाहते हैं कि किस किस प्रकार के स्कॉलरशिप का बेनिफिट मिलता है, एक वीडियो यहाँ पर मिलेगा, उससे देखकर आप डाउट कन्फ्यूजन दूर करिए। धन्यवाद, वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। जय हिंद।